हाई फ्रेंड्स दयाना मुहमाद आइमद है और मैं आप लोगों का फिर से एक वार अपने चैनल में यूटूब चैनल में स्वागत करता हूँ फ्रेंड्स आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे लिसेंड और हियर के बीच में क्या फर्क होता है दोनों का परियोग कैसे करते हैं फ्रेंड्स दोनों का ही मतलब होता है सुनना लिसेंड का मतलब भी होता है सुनना और हियर का मतलब भी होता है सुनना तो आए जाते हैं द सुनना मेर ज corresponds to the river किया हसला जब हम किसी चीज को जान बूच कर सुनते हैं तो हां हम लिसेंग लगाथ है जब हम किसी चीज को जान बूच कर सुनते हैं से हम कोई सांग सुन रहे हों कोई गीत सुन रहे हों अपनी मोबाईल में या कहीं पर या किसी टीबी या सीडी या डीवी प्लेयर में लगाकर तो हमको उसको जालगुच kostनते हैं जालगुच père लगाते हैं उसको नहीं जैसे कि मैं कि s सुन रहा हूं तो अगर कोई सुनेगा तो अपने मन से अपनी इच्छा से मुबाइल में या डीवीडी में या सीडी में या कहीं में लगा करके सुनेगा तो अपनी इच्छा से सुनेगा तो इसको अब इस तरह से कहेंगे आई एंग लिस्निंग प्रेजेंट कॉंटीनुमस का संटेंसर तो आई जी जोड़ देंगे इसमें आई मिलीस्निंग के सौंग मैं एक गीत सुन रहा हूं या इसी तरह से वह एक कहानी सुन रहा है कहानी आप सुनते हैं तो जान्वोष करके सुनते हैं कहानी अगर कोई कहता आया तो आप इसको बैठके सुनते हैं उसके पास तो जान्वोष करके सुनते हैं तो इसको इस तरह से कहेंगे ही इस लिसनिंग एक स्टोरी वह एक कहानी सुन रहा है कहानी सुनेंगे तो जान्वोष करके सुनेंगे तो इसके लिए हम लिसें लगाएंगे ही यत नहीं लगाएंगे या आपको किसी से अपनी बात कहनी हो जैसे आपको कहना हो मेरी बात सुनिये तो इसके लिए आप कहेंगे listen to me मेरी बात को सुनिये किसी को आप अपनी बात पताना चाहे रहे हैं अपनी तरफ उसको आकर्शित करके अपनी तरफ उसका ध्याना कर्शित कर रहे हैं तो आपकी बात सुनेगा तो जान गूज करके सुनेगा मेरी बात सुनिए तो आप इसी तरह कहाएं मेरी बात ध्यान से सुनिए मेरी बात विश्यान से सुनिए मेरी बात ध्यान से सुनिए आप इसको ऐसे कहेंगे Listen To Me Carefully Listen To Me Carefully मेरी बात को ध्यान से सुनिए तो Listen का योज जब किसी को जान रूज करके अपनी बात सुनानी हो या जान रूज करके कोई बात किसी की बात को सुन रहा है अपर उसको हम Listen करेंगे तो हम पर Makingすег करेंगे इसका पूनिवनेसेश़नी काreens हम करके लिक लिक अब छूए इसको मिटा दे रहा हम आप लोग उसको लिक लिग सकते हैं वीडियो को पाउच्छ कर लिख सकते हैं इसको मिटा दे रहा हूत भा答 कि इसका जब परणुप Whamma वह कि और जो होगा और इसका मतलब योटा सुनना इसका मतलब योटार होता है कि अब रही होता है हुआ है इसका है इसका मतलब याहां यहां इसका मतलब वैस्टेशBir वात को ध्यांग दियांग से सार होते हैं इसे जानवर पाण हमारे कान में बढ़ती है जिसको करें है मैंने कुट्टे को भौकते हुए सुना। तो फ्रेंट्स यहां पर आप लोग कहीं वी जा रहे होते हैं या कहीं बैठे हुए होते हैं घर पे या कहीं बाहर या कहीं सड़क पर चल रहे हैं तरताने कोई कुट्टा भौकने लगे कुट्ट ग्याइब्स कि इसके आवाज नहीं सुनता लेकिन कान में पर आवास कड़ती हैं उसके अवाज को सुनते हैं इसके लिए यज पर फॉल्व बाकि मोंपते हुए या इस तरह से इसको कराएंगे मैंने कुट्टे को भगते हुए सुना या इसी तरह से उसने दो लोगों को बाग करते हुए सुना उसने दो लोगों को बात करते हुए सुना दो लोगों कहीं पर बात कर रहे थे किसी ने उसकी बात को सुना इस तरह से लिखेंगे इस तरह से एक चैप्टर है पहले एक चैप्टर था माइ स्ट्रगर फॉर एन एजुकेशन उसमें जो राइटर थे वोगों को बात यह दो लोगों को एक स्कूल के बारे में बात करते हुए सुना वह सुनना तो नहीं चाहिए थे वह भी काम करने थे लिखिन उन्होंने उनकी बात को सुना तो इसको इस तरह से कि मैंने कोईले की खान में दो लोगों को एक स्कूल के बारे में बात करते हुए सुना एक स्कूल के बारे में कि बात करते हुए सुना है तो बएक खान में काम Camp करण से लेकिन काम करते हुए सब्सक् Patienten को कि इस तरह से लिए सिफिम अ आई ओwie है I overheard here दराएंगे आपर here की सेक्ट पॉर्ण I overheard two persons talking about talking about a school I overheard two persons talking about a school talking about a school in cold mind mind means khan and call means kola so I have two people in school in cold mind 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 and in cold mind in cold mind in and in cold mind in हुए ऐसे भी वेखते हैं और वहां से गुजर रहा होगा उसके कान से आवाज पड़ी जानगोच करके खड़े होकर सुनता तो इसको लिपने लिखेंगे पीर तो विवेंगे तो फ्रेंग्स इस तरह से लिषेन और हीर का यूज करते हैं लिसेडर होता है कोई काम बात रूम तो तुलेंगे या सॉंग तो लिसेंगे और अंजाने में हमारे कान में बहुत सारी आवाज्य पढ़ती है तो उसको हम here कहेंगे तो उमीद है आप लोगों को यह समझ आ गया होगा लिसेन और here में क्या difference है और उमीद है आप लोगों को यह वीडियो भी पसंद आए होगी और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like करिए friends के साथ share करिए और चैनल पर नया आया हों तो चैनल को subscribe करिए और जुड़े रहे हमारे साथ ऐसे ही नई नई वीडियो के लिए मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में धन्यों